नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा ढिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। Akhand Bharat की जब बात आती है तो देखिए सबसे पहले हमारे जहन में आते हैं देश के वो तमाम हिस्से जो कि भारत से अलग हो चुके हैं। Akhand Bharat जब भी याद आता है तो सबसे पहले देश का सबसे बड़ा हिस्सा जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस में अलग हुआ था पाकिस्तान, वो याद आता है। अब इसी की देखिए चर्चा सामने आ रही है। आपको बता दें कि RSS प्रमुख Mohan Bhagwat ने 15 साल के अंदर भारत को Akhand Bharat बनाने की बात कही है और Mohan Bhagwat के द्वारा ये बयान एक बड़ा बयान माना जा रहा है, क्योंकि उन्होंने साफ तौर पर अपने भाषण में ये कहा है कि आने वाले 15 साल के अंदर भारत Akhand Bharat बन के रहेगा। और ये कौन करेगा? जो अभी वर्तमान सरकार है। देखिए Modi सरकार के लिए उन्होंने ऐसा कहा है क्योंकि जैसे कि कश्मीर का ही आप मुद्दा ले लीजिए, जिस तरीके से 370 Modi सरकार ने आते ही केंद्र सरकार के अंदर जब से Modi सरकार आई है तो कश्मीर का जो मुद्दा था वो 370 हटाया गया, वहां से वहां के लोगों को निजात दिलाया गया। और अब Mohan Bhagwat का ये बयान कि आने वाले 15 साल के अंदर भारत को Akhand Bharat फिर से बनाया जाएगा, क्योंकि जब भारत Akhand Bharat हुआ करता था तो तमाम ऐसे देश हैं जो कि भारत के ही हिस्से हुआ करते थे, लेकिन आज वो एक अलग देश बन चुके हैं। लेकिन वो अलग कैसे हुए, इस पर कई बार चर्चाएं हो चुकी है। लेकिन आज भी हमारे देश में कई ऐसे लोग हैं जो जानते हैं कि कीमत क्या होती है भारत से उनके हिस्से को अलग करने की। पाकिस्तान ही नहीं, ऐसे तमाम देश हैं जो आज भारत से अलग हो चुके हैं, लेकिन आज भी अगर हम देखें तो उन हिस्सों की कोई हालात जो है ठीक नहीं है, क्योंकि भारत से अलग होने के बाद उन देशों की जो हालत है वो बद से बदतर होती जा रही है। अब Mohan Bhagwat का ऐसे में ये बयान आना कि आने वाले 15 साल के अंदर भारत को एक बार फिर से Akhand Bharat बनाया जाएगा, तो ये एक बड़ा बयान माना जा रहा है और बड़ी बात है जो कि RSS प्रमुख Mohan Bhagwat ने कही है। और इसी को देखते हुए देखिए जो तमाम लोगों के अंदर एक श्रद्धा थी और लोगों का मानना था कि हाँ Akhand Bharat बन सकता है, तो वो देखिए यहाँ पर जागता हुआ नजर आ रहा है। और Mohan Bhagwat की इस बात पर कई लोग उनका समर्थन भी कर रहे हैं और तमाम लोग ऐसे भी हैं जो कि विपक्षी नेता कहिए या फिर लेफ्ट विंग के लोग हैं, वो इसका विरोध भी करते हुए नजर आ रहे हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं एग्जैक्ट वर्ड्स में क्या-क्या कहा है मोहन, Mohan Bhagwat ने। Akhand Bharat का एजेंडा आरएसएस के लिए हमेशा ही सर्वोपरि रहा है। आरएसएस ने हमेशा ही देखिए Akhand Bharat की बात जो है उसको सबसे ऊपर रखा है और उनका मानना है आरएसएस के जो तमाम लोग हैं, तमाम जो नेता हैं, उनका यही मानना है कि भारत अखंड भारत था, रहेगा और उसको रहना भी चाहिए। तो अखंड भारत की बात हमेशा ही आरएसएस ने सर्वोपरि रखी है। इस बार संघ के संघ रचनात्मक Mohan Bhagwat ने इसे लेकर बड़ा बयान दे दिया, जो कि मैंने आपको बताया। उन्होंने कहा है कि 15 साल के अंदर, आने वाले 15 सालों में अखंड भारत बनाया जाएगा। वैसे तो 20 से 25 साल में भारत अखंड भारत होगा, लेकिन अगर हम थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो स्वामी विवेकानंद और महर्षि अरविंद के सपनों का अखंड भारत 10 से 15 साल में बन जाएगा। इसे कोई रोकने वाला नहीं है, जो इसके रास्ते में आएगा वह भी मिट जाएगा। तो Mohan Bhagwat ने यहाँ सीधा सीधा बयान दिया। उन्होंने कहा कि वैसे तो देखिए अखंड भारत बनने में 20 से 25 साल लगेंगे, लेकिन अगर हम सब एकजुट होकर एकजुट होकर स्वामी विवेकानंद और महर्षि अरविंद के सपनों को देखेंगे और उनके नक्शे कदम पर चलेंगे तो आने वाले 10 से 15 साल में भारत को अखंड भारत फिर से बनाने में कोई नहीं रोक सकता या फिर कोई भी इसमें आपत्ति नहीं करेगा, अगर हम एकजुट होकर इस सपने को आगे लेकर बढ़ते जाएंगे। RSS प्रमुख ने आगे कहा, जिस प्रकार भगवान कृष्ण की उंगली से गोवर्धन पर्वत उठ गया था, उसी तरह संतों के आशीर्वाद से भारत फिर से अखंड भारत जल्द होगा। इसे कोई रोकने वाला नहीं होगा, लेकिन आमजन थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो ही ऐसा होगा। जो हमारे देश की जनता है, आमजन, अगर वो थोड़ा प्रयास करेंगे तभी ऐसा हो पाएगा और संतों के आशीर्वाद से हमारा भारत फिर से अखंड भारत बन पाएगा। तो स्वामी विवेकानंद, महर्षि अरविंद के सपनों का अखंड भारत 10 से 15 साल में बन जाएगा, ऐसा कहना है Mohan Bhagwat का। और आगे उन्होंने कहा है कि भारत उत्थान की पटरी पर आगे बढ़ चला है, इसके रास्ते में जो आएंगे वह मिट जाएंगे। भारत अब उत्थान के लिए बिना रुकने वाला एक देश बनेगा। भारत उत्थान की पटरी पर सरपट दौड़ रहा है, सीटी बजा रहा है और कह रहा है उत्थान की इस यात्रा में सब उसके साथ आओ और उसको रोकने का प्रयास ना करो। जो कोई भी रोकने वाले हैं वह साथ आ जाएं और अगर साथ नहीं आते तो रास्ते में ना आए, रास्ते से हट जाएं। तो सीधा सीधा Mohan Bhagwat के द्वारा ये बड़ी बात यहाँ पर की गई है कि अखंड भारत के सपने को अगर कोई पूरा नहीं कर सकता है और अगर इसको पूरा करने में साथ नहीं दे सकता है तो रास्ते में भी ना आए, रास्ते के पत्थर भी ना बने, रास्ते से हट जाएं, ताकि अखंड भारत का हमारा जो सपना है हम खुद पूरा कर सकें और हम इसके लिए जितने प्रयास होंगे वो प्रयास करेंगे। संतों को लेकर यहाँ पर उन्होंने कहा कि हमारे देश में जो महर्षि हैं, संत हैं, उनके आशीर्वाद से हम अखंड भारत बनाएंगे। साथ ही उन्होंने देखिए कहा कि हम अलग अलग हैं, हम विभिन्न हैं, लेकिन हम अलग नहीं हैं। एक होकर हम देश के लिए अगर जीना मरना शुरू कर दें और जिस गति से भारत उत्थान के मार्ग पर चल रहा है, तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि भारत को अखंड भारत होने में 20 से 25 साल का समय नहीं, 10 से 15 साल का समय लगेगा।
अगर हम अपनी गति को तीव्र कर लें, ये समय आधा हो जाएगा, यानी कि बीस जो बीस पच्चीस साल जो लगने हैं वो 10 से 15 साल हो जाएंगे। और उन्होंने कहा कि हर एक को एक होना पड़ेगा। सब विभिन्न विभिन्न धर्म जाति से जरूर हैं, लेकिन हम सब एक हैं और अखंड भारत का सपना हम सबका है, तो इसके लिए हम सबको एक होना पड़ेगा। एक बड़ा मैसेज, एक बड़ी बात Mohan Bhagwat के द्वारा यहाँ पर देशवासियों के लिए की गई है। और अखंड भारत का सपना जो कि सर्वोपरि है हमारे देश के लिए भी, देश की जनता के लिए भी, उस पर बड़ी बात कहते हुए Mohan Bhagwat का यही कहना है कि देश के हर एक नागरिक को अखंड भारत बनाने के लिए एक होना पड़ेगा और ये जरूरी भी है। आगे उन्होंने कहा, एक हजार साल भारत की सनातन धर्म को समाप्त करने के प्रयास लगातार किए गए हैं। यानी कि एक हजार साल से ही भारतीय जो सनातन धर्म की संस्कृति है भारत में, उसको मिटाने के लिए काफी प्रयास किए गए हैं, चाहे वो मुगल के द्वारा हो, ब्रिटिश शासन के द्वारा हो, तो तमाम लोग आए और गए, उन्होंने सनातन धर्म को मिटाने की पुरजोर कोशिश की, तमाम प्रयास उन लोगों ने कर दिए, लेकिन आज भी हमारा जो सनातन धर्म है वो जिंदा है। और उसी सनातन धर्म की जो देन है कि आज हमारा भारत जो है दुनिया में सबसे आगे चल रहा है। लेकिन वह मिट गए, पर हम और हमारा सनातन धर्म आज भी मौजूद है। Mohan Bhagwat ने आगे कहा है कि सनातन धर्म को मिटा, मिटाने का प्रयास जिसने भी किया है वो आए और खुद मिट गए, लेकिन सनातन धर्म आज भी जिंदा है और मौजूद है। उन्होंने कहा कि भारत एक ऐसा देश है जहां दुनिया के हर प्रकार के व्यक्ति की त्रस्त प्रवृत्ति समाप्त हो जाती है। वह भारत में आकर या तो ठीक हो जाता है या फिर मिट जाता है। तो सीधा सीधा एग्जाम्पल यहाँ पर वो दे रहे हैं कि भारत को मिटाने वाला जो भी आया है वो यहाँ से मिट कर गया है, या तो वो उसकी बुद्धि ठीक हो जाएगी या फिर वो खुद यहाँ से मिट कर जाएगा। अब अखंड भारत की यहाँ पर बात आ रही है तो मैं अखंड भारत का आपको एक नक्शा दिखा देती हूँ कि हमारा अखंड भारत कैसा हुआ करता था, क्योंकि जब हमारा देश सनातन धर्म से लिप्त था और हमारे देश में सनातन धर्म को ज्यादा सर्वोपरि माना जाता था। तो सबसे पहले अगर अखंड भारत की बात यहाँ पर आती है तो अखंड भारत कैसा दिखता था। आप में से कई ऐसे लोग होंगे शायद जिन्हें नहीं पता होगा कि हमारे देश के जब टुकड़े होने शुरू हो, हुए तो छोटे-छोटे से भागों का भी विभाजन होना शुरू हो गया था और उसी के चलते देखिए आज हमारा भारत जो अखंड भारत हुआ करता था, आज उसमें से कई ऐसे हिस्से हैं जो भारत से अलग हो गए हैं। तो अखंड भारत में क्या-क्या था? अफगानिस्तान जो कि आज भारत से अलग हो गया है, नेपाल, भूटान, तिब्बत और म्यांमार, साथ ही देखिए बांग्लादेश, ये तमाम ऐसे देश हैं। पाकिस्तान जो कि एक बड़ा विभाजन माना गया है इतिहास का उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर सबसे बड़ा जो भाग जिसका बंटवारा हुआ था वो था पाकिस्तान। सबसे पहले देखिए मैं आपको बता दूं कि 1876 में अफगानिस्तान अलग हुआ था, नेपाल 1904 में अलग हुआ था, तिब्बत 1914 में, भूटान उसके बाद, और बांग्लादेश उन्नीस और उसी के साथ देखिए पाकिस्तान बना उन्नीस के अंदर। श्रीलंका भी भारत का देश, भारत का हिस्सा हुआ करता था। श्रीलंका भी देखिए सबसे पहले श्रीलंका, थाईलैंड, ये सारे जितने भी आज बाहर के देश हम बोलते हैं जिन्हें, ये सभी अखंड भारत का हिस्सा हुआ करता था। धीरे धीरे तमाम ऐसे हिस्से थे भारत के जो दूसरे देश में तब्दील हो गए। श्रीलंका, थाईलैंड, ये ऐसे देश रहे जो कि सबसे पहले भारत से अलग हो गए। उसके बाद देखिए अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, तिब्बत, म्यांमार, पाकिस्तान, ये सभी देश जिन्होंने भारत से अलग होने की मांग की। और आज जम्मू और कश्मीर आज तक देखिए विवादित एक मुद्दा बना हुआ था, लेकिन Modi सरकार के आने के बाद जम्मू कश्मीर का जो मुद्दा था उसको खत्म किया Modi सरकार ने। 370 हटा के वहां से जो विवाद छिड़ रहा था जम्मू कश्मीर को अलग करने का, वो Modi सरकार ने खत्म किया। और आज देखिए गर्व से कहते हैं कि जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा है। पोक जिसकी बात होती है पीओके, अमित शाह ने भी इस पर बयान दिया है कि पीओके को भी भारत का हिस्सा बनाएंगे और इसमें ज्यादा दिन नहीं है, जल्द ही पीओके भी भारत का हिस्सा होगा। अब जिस तरीके से देखिए Mohan Bhagwat ने अखंड भारत पर बयान दिया है, उस पर संजय राउत ने भी आपत्ति जताई है। संजय राउत का बयान है, आप अखंड भारत बना लीजिए लेकिन 15 साल का नहीं 15 दिन का वादा कीजिए और अखंड हिंदुस्तान बनाइए। अखंड हिंदुस्तान का सपना कौन नहीं देखता, वीर सावरकर, बाला साहेब ठाकरे का ये सपना था। वीर सावरकर को आप पुरस्कार दीजिए, भारत रत्न दीजिए, क्योंकि उनका ये सपना था। अब RSS प्रमुख Mohan Bhagwat के बयान पर संजय राउत ने यह बयान दिया है और कहा है कि 15 साल नहीं, आप 15 दिन में बनाइए, कौन मना कर रहा है, क्योंकि अखंड भारत का सपना हर कोई देख रहा है, हर किसी का सपना है, लेकिन आज तक किसी ने बात नहीं की है, क्योंकि बहुत ही आसानी से जो सरकारें 70 से 80 साल तक राज कर चुकी है देश में, उन्होंने बहुत ही आसानी से देश के हिस्सों को बंटवारा किया है और अलग अलग देश बना दिए हैं। लेकिन आज Modi सरकार में अखंड भारत की बात उठ रही है और इसी से देखिए जितने भी विपक्षी दल हैं इससे भी बौखला रहे हैं। आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आपका इस सब पर क्या कहना है। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।